हाँ तो भाई स्वागत है अपनी जनता का नए पॉडकास्ट में। तो भाई जैसे कि आप लोग बहुत प्यार देते हो हमारे astrology, numerology and vastu podcast को, तो आज फिर से हमारे साथ आ गए वेरी यूनिक vastu एक्सपर्ट महावास्तु आचार्य Jaspreet Singh जी। और आज हम vastu को अलग तरीके से समझने वाले हैं। इन्होंने बोला मैं vastu नहीं समझाने वाला, मैं vastu को केस स्टडीज़ के थ्रू समझाने वाला हूँ और vastu के मिथ्स भी आज बहुत क्लियर होने वाले हैं। तो स्वागत है सर आपका।
Thank you so much. पहले तो मैं आप सब तीनों का धन्यवाद करना चाहूँगा कि आज आप लोगों ने मुझे यहाँ पर बुलाया है। सो, vastu क्या है, हमारे यहाँ एक मिथ के हिसाब से चलता है। आधे से ज़्यादा लोग इसको एज अ मिथ चलाते हैं कि you know ये ऐसा हो जाएगा तो ये हो जाएगा, vastu ये है, vastu वो है। जबकि ये जो सब्जेक्ट है ना, ये एक टॉप लेवल के लोगों का है। अगर आप vastu हिस्ट्री के हिसाब से देखने जाओगे तो राजे महाराजाओं का सब्जेक्ट था ये। ये सब्जेक्ट आम जनता एस्ट्रोलॉजी को मानती थी, बट vastu का जो मेन यूनिक वो था वो सिर्फ राजे महाराजाओं का वो था। इसीलिए वो लोग राजा थे, वो प्रजा के माइंड को कंट्रोल करते थे। आज अगर मैं vastu की बात करूंगा आपसे, तो vastu सब्जेक्ट को जितना टॉप लेवल के बिजनेसमैन और टॉप लेवल के Politicians या सेलिब्रिटीज समझते हैं विदाउट एनी मिथ, उतना आम जनता नहीं समझती है। एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग को तो ये एक मिथ लगता है। और आधे से ज़्यादा लोग, मैं आपको मेरी जर्नी अगर बताऊंगा, क्योंकि मैंने 25 साल real एस्टेट में काटे और मैंने लास्ट यू नो 7-8 साल से vastu की जर्नी स्टार्ट की। आज भी कुछ ऐसे लोग मिलते हैं जिनके इस vastu के टॉपिक को स्टार्ट करते ही वो उसको एक मजाक वाली बात करते हैं, you know they they feel it, अच्छा ये ऐसे रख देंगे ये हो जाएगा। That's like a stupidity I feel.
पर सर ये भी है कि जो फॉलो कर रहा है ना, जैसे सेलिब्रिटीज फॉलो कर रहे हैं, तो वो बताते नहीं है, मतलब दिखाते नहीं है सोशल मीडिया पे कि वी यूज़ दिस साइंस या ये साइंस, तो इसलिए लोगों को ये भी लगता है कि भाई कोई फॉलो ज़्यादा करता नहीं है, तो फिर जनरल ऑडियंस को भी यही लगता है मोस्टली।
अगर बड़े लोग या सेलिब्रिटीज़ लोग इस चीज़ को ओपनली आके बोलेंगे ना तो शायद आम जनता भी इसको एक्सेप्ट करे।
मैं आपको एक बात बताऊं, आम पब्लिक एक ह्यूमन और एक celebrity, celebrity when I say the person who is on the top level, वो इस सब्जेक्ट को इतना सीरियस देखो लेते हैं सीरियस, बट वो आपको अपनी जॉब करने देते हैं। जबकि अगर मैं एक नॉर्मल आदमी के यहाँ जब मैं vastu करने जाता हूँ, एक नॉर्मल यू नो फैमिली के यहाँ करने, they have lot of questions because उनको इसके बारे में अवेयरनेस नहीं है। उनको ये लगता है अच्छा अभी ये कर दिया, अभी क्या होगा, इसको अभी यहाँ रख दें। आप, मैं उनका काम ख़त्म करके आता हूँ, उनको पूरी साइंस सिस्टमेटिकली समझा के आता हूँ, आप उसके बाद भी मुझे उनके फ़ोन आते हैं, क्या हम इसको यहाँ रख दें, क्या हम ये, ये कर लें, because they don't believe in the system, they don't understand. Same जहाँ पर ये टॉप लेवल की जब मैं बात करता हूँ, वो जब मिलते हैं, आप उनको ये बात समझाते हो, तो वो क्या बोलते हैं, अच्छा ठीक है आप एक काम कीजिए, आपको जैसे करना है आप कर लीजिए, because they don't get involve in, they give you that hand, they believe in you कि that you know if I am paying you, they trust in you कि अच्छा ठीक है भाई मैंने इसको पैसा दिया है, ये इस सब्जेक्ट का मास्टर है, let him do his job. So ये फ़र्क है। नॉर्मल फैमिलीज में मेरे को जो एक एक्सपीरियंस मिलता है वो ये है, अच्छा आज आपने ये कर दिया, एक हफ्ते बाद या दस दिन बाद दे विल कॉल यू, अरे अभी तक ये हुआ नहीं। अब जो अब आपने जो रायता फैलाया है, अगर मैं आपकी दिल्ली वाली भाषा में बात करूं, जो रायता फैलाया है पिछले पाँच दस साल से, वो पाँच दिन में अगर मेरे vastu ठीक करने से हो जाए तो पहले तो मैं अपने यहाँ पर ही कर लेता हूँ बेटर अच्छे से। Vastu से होता क्या है, vastu सब्जेक्ट क्या है? Vastu करने से आपके एनवायरनमेंट को बैलेंस किया जाता है ताकि आपका जो माइंड फ्रेम है वो बैलेंस हो जाए। जब आप बीमार होते हो, आप अपनी रिपोर्ट निकालते हो, ब्लड रिपोर्ट, तो डॉक्टर क्या करता है, शुगर लेवल्स, आपके बीपी लेवल्स सब आपको बताता है, उसको बैलेंस करने को बोलता है कि शुगर बहुत हाई है भैया, मीठा कम खाना, बैलेंस हो जाएगी, फिर देखते हैं इसका क्या ट्रीटमेंट करेंगे आगे। सेम वे एक सिस्टमेटिक vastu, सिस्टमेटिक vastu आया कहाँ से? सिस्टमेटिक vastu एक्चुअल में अगर मैं आपको बताऊं ना, जो मैंने सीखा वो हमारे गुरुजी हैं खुशदीप बंसल महावास्तु। आपने मुझे महावास्तु आचार्य बोला, तो वो मेरा इंस्टीट्यूट है जहाँ से मैंने vastu सीखा। ये जो आपने, आपके मैंने बहुत सारे पॉडकास्ट पहले भी देखे vastu consultant के साथ, और हम देखते भी हैं बाकी चैनल्स पे भी। ये जो सेंटर ब्रह्म स्थान से जो सोलह जोन्स को डिवाइड किया गया, इस सब्जेक्ट को, इस सिस्टम को vastu में लाने वाला कौन है? महावास्तु गुरुजी खुशदीप बंसल, जो उसके निर्माता हैं, जिन्होंने उसकी खोज निकाली। उन्होंने इंडिया में ही नहीं, उन्होंने यूरोप के सारे पैलेसेस में जाके देखा। रीज़न बीइंग क्योंकि इंडिया में काफ़ी चीज़ें गोरे जाने के टाइम डिस्ट्रॉय करके चले गए थे सिस्टम्स को, तो उन्होंने इंडियन पैलेसेस को तो फॉलो किया ही, उन्होंने यूरोप के काफ़ी पैलेसेस को स्टडी किया कि ये साइंस हमारी जो है, जिसको इन लोगों ने भी इंस्टॉल किया है, इसका सिस्टम क्या है। तो उन्होंने देखा कि ब्रह्म स्थान से जो भी आपका एनक्लोज एनवायरनमेंट है, उसके ब्रह्म स्थान से ये सोलह जोन्स हैं। पहले क्या था, ये नॉर्थ ईस्ट है, ये ईस्ट है, ये साउथ है, उसके चार सब डिविजन्स। उसके आगे के जो आठ सब डिविजन्स निकाले वो किसने निकाले हिंदुस्तान में? खुशदीप बंसल, डॉक्टर खुशदीप बंसल ने। आज अगर मैं एक सिस्टमेटिक vastu consultant बोलूँगा अपने आप को, या अगर लोग मेरे को बोलते हैं, so that is only because of Mahavastu, because हमने वहाँ से सीखा। काफ़ी लोगों ने सीखा है, but they don't acknowledge. It's okay, it's their personal choice, I can't do anything.
But sir Europe में भी फॉलो करते हैं लोग इसको।
जितना यूरोप और जीसीसी कंट्रीज में फॉलो करते हैं, उतना आई डोंट थिंक इंडिया में भी फॉलो करते हैं लोग।
अच्छा।
सो आपको, जैसे आपने पूछा, काफ़ी मिथ्स भी हम बस्ट करेंगे। हमारे हिंदुस्तान में एक मिथ है कि हर चीज़ क्लॉकवाइज होनी चाहिए।
आप लोगों ने भी आज तक सुना ही होगा कि भैया क्लॉकवाइज दरवाज़ा बना दो, सीढ़ियाँ क्लॉकवाइज कर दो। आज इंडिया में कितने ऐसे मॉल्स हैं जो फ्लॉप हो जाते हैं, बट जीसीसी कंट्री में मॉल बहुत कम परसेंटेज में जो फ्लॉप होते हैं, क्योंकि इन सोलह जोन में तेरह जोन जो हैं वो पॉजिटिव हैं, तीन नेगेटिव हैं। उन सोलह जोन में जब आप स्टेयरकेस क्लॉकवाइज डालते हो तो उसकी पॉजिटिविटी को आप दबा देते हो। एक स्क्रू अगर जब आप दीवार में कसते हो, जब आप उसको कसते हो तो वो क्लॉकवाइज अंदर जाता है, राइट? तो वो क्या कर रहा है, वो अंदर जा रहा है, उस एनर्जी को अंदर दबा रहा है। जब आप उसको खोलते हो, एंटी क्लॉकवाइज खोलते हो, तो वो बाहर आ रहा है। सो जब आप अपने घर में देखो, पहले तो प्लान होना बहुत ज़रूरी है, सिस्टमेटिक होना मतलब एक प्रॉपर फ्लोर प्लान होना, राइट डिग्रीज होना। नॉर्थ साउथ के हम ज़्यादातर you know compass पे और मोबाइल्स की डिग्रीज पे पूरा ट्रस्ट नहीं करते। We always follow Google Earth with the degrees, then we match it with the actual you know ground also, कि जो दो चार पाँच you know degrees का फ़र्क आ रहा है वो जोन के हिसाब से क्या वो राइट दिखा रहा है, जो इनको प्रॉब्लम है वो क्या सही है या गलत है। अगर आप अपने सेंटर ऑफ द प्रॉपर्टी से पॉजिटिव जो तेरह जोन है उनमें एंटी क्लॉकवाइज स्टेयरकेस लगाओगे तो आप उसकी और ज़्यादा पॉजिटिविटी बढ़ा देते हो। बॉम्बे में आज मैं कुछ प्रोजेक्ट्स के ऊपर एज अ vastu consultant काम कर रहा हूँ, क्योंकि वो बिल्डर्स मेरे को पहचानते थे because of real estate background. So they called me and said boss now you hand, we are handing over this project to you, आप स्टार्ट कीजिए काम करना। तो मैंने उनसे प्रॉब्लम्स पूछी। तो प्रॉब्लम क्या है रियल एस्टेट में, देखो एक प्रॉब्लम आती है जनरली किसी भी स्टेट में चले जाओ, बिल्डर का सबसे पहला एक वरी क्या है, मेरे परमिशंस टाइम पे आ जाने चाहिए। आप जब किसी भी प्लान को सबमिट करते हो, बिल्डर्स के लिए ये स्पेशली मेरा मैसेज है, आप जब भी किसी प्लान को सबमिट करते हो अपनी म्यूनसिपैलिटी में या अपनी एजेंसीज में, जो भी आपके स्टेट में है, उसी दिन से आपका vastu काउंट हो जाता है, भले साइट पे काम शुरू हुआ हो या ना हुआ हो, क्योंकि आपकी टीम की और आपके सबकॉन्शियस की एनर्जीज उस प्लान पे डल चुकी है कि ये सीढ़ियाँ यहाँ आएंगी, ये एरिया यहाँ होगा, ये, ये जोन्स यहाँ पर ये काम करेंगे, ये जोन्स यहाँ पे ये काम करेंगे। सो, कितनी जगहों पर मैंने वो वाटर टैंक्स को राइट जगहों पे डाल के anti clockwise and clockwise right degrees लेके, राइट जोन्स को सेलेक्ट करके, एंटी क्लॉकवाइज स्टेयरकेस दे के, उनके प्लान्स जिनको छः छः महीने लगते थे पासिंग में, वो दो या तीन महीने में नॉर्मल ड्यूरेशन में आ गए पास होके,
Just by changing the plan only.
just by submitting the right plan as per Vastu. When we do deeper study for builders, मैं जो भी मेन उनके, अभी क्या होता है हर बिल्डर के यहाँ पर एक फाइनेंशियल पार्टनर रहता है जो स्लीपिंग पार्टनर है, कभी बैंक्स होते हैं कभी इंडिविजुअल्स होते हैं, और एक फ्रंट में जो खुद बिल्डर है जो एक्टिव पार्टनर है वो रहता है। So I work on his kundli. अब उसकी कुंडली के हिसाब से जब हम देखते हैं तो हमारी कुंडली में क्या है, जैसे 16 में से 3 जोन नेगेटिव हैं और 13 पॉजिटिव हैं, सेम कुंडली में भी 12 घरों में से आपके 2 या 3 घर थोड़े नेगेटिव इफेक्ट्स दे देते हैं, बाकी के सब पॉजिटिव ही हैं आपकी लाइफ से। सो उन नेगेटिव हाउसेस की जब आपके घर की एंट्री एग्जिट पॉइंट्स आ जाएं या कोई मेन एक्टिविटी वहाँ पर आ जाए, उनको ध्यान में रखते हुए कि आज मान लीजिए साउथ मेरे लिए शायद बुरा होगा मेरी कुंडली में, बट उनके लिए पॉजिटिव है, तो अगर उनको साउथ का एंट्री एग्जिट मिल रहा है तो मैं उनको बोलता हूँ आप प्लीज़ साउथ का लीजिए। तो वो फिर मिथ में आ जाते हैं, अरे यार साउथ तो नेगेटिव होता है। I tell them कि आप लेके तो देखिए, एक बार ट्राई तो कीजिए, अभी तो प्लान सबमिट कर रहे हो आप। साउथ की वो जो 150 डिग्री से 180 डिग्री की एंट्री है वो इतना पैसा देती है ना, नॉर्थ की कोई एंट्री नहीं देती। आपकी कुंडली में अगर वो पॉजिटिव होके बैठी है, या नॉर्मल बेसिक vastu के हिसाब से भी बात करूं, सेंटर ऑफ द हाउस से 150 डिग्री से 180 डिग्री का अगर आपको डोर मिल जाए, पैसे अगर आप काम ढंग से करते हो, आप अपने काम में ईमानदार हो, जो भी आप काम कर रहे हो, आप पैसे काउंट करते करते थक जाओगे, भगवान उतना पैसा देगा, लक्ष्मी इतनी आएगी।
ये आप एंट्री बता रहे हैं वर्क प्लेस की या घर की भी?
एनी एंट्री, मतलब घर भी हो सकता है, ऑफिस भी हो सकता है, आपकी शॉप भी हो सकती है, साउथ की वो एंट्री सेंटर से 150 डिग्री और 180 डिग्री के बीच में आनी चाहिए।
सर बात करते हैं कि आप अभी बता रहे थे कि आपके क्लाइंट हैं shilpa shetty जी, उनके लिए भी आपने काम किया है और उनके हस्बैंड के साथ भी आप एसोसिएट रहे हैं कुछ काम को लेकर, तो वो बताइए वो क्या डिफिकल्टीज फेस कर रही है कि उन्हें vastu एक्सपर्ट की नीड पड़ गई?
देखिए देखो ऐसा नहीं है, देखो vastu एक्सपर्ट तो हर किसी को लगता है, डिफ़िकल्टीज नहीं है। मैं देखो राज जी के साथ मेरा ऐसा था कि मैं उनके साथ उनका रियल एस्टेट में जो भी घर का कुछ करना है, ऑफिस का करना है, कोई कमर्शियल, सो हमारा वहाँ पर हमारा मिलना हुआ था। सो ऐसे ही एक बार डिस्कस हुआ कि let's you know visit house, आप करते हो vastu, आप घर क्यों नहीं विजिट करते? सो मैंने घर विजिट किया, तो बाकी तो सब ठीक ही है उनकी लाइफ में, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैंने शिल्पा जी से पूछा कि आप बताइए, आपको बोले यार काम अच्छा होना चाहिए, कुछ ऐसा देखो कि काम अच्छा हो जाए, अपॉर्चुनिटीज़ और खुलनी चाहिए, क्योंकि वही टाइम पे लॉकडाउन भी होके गया था। सो मैंने उनके घर का जब प्लानिंग पूरा बनवाया, अच्छे से फ्लोर प्लान हमने डिज़ाइन किया, सेंटर से सारे जोन्स देखे, तो मैंने उनको पूछा आप कौन से जोन में बैठ के काम करते हो? तो उन्होंने मेरे को एक जोन दिखाया। So centre of the house से नॉर्थ का जोन आ रहा था। नॉर्थ क्योंकि एज अ अपॉर्चुनिटी का जोन है, वहाँ पर एक पूरी वॉल थी जो येलो कलर की थी। सो अभी वाटर में क्या आ गया, अर्थ एलिमेंट आ गया। तो मैंने उनको बोला ये वॉल हम ग्रीन करेंगे। तो बोले रीज़न? I said आप कर लीजिए, ये जो मैंने आपको पहले बात बताई, एक बार रीज़न पूछा, उसके ऊपर ज़्यादा वो नहीं डिस्कशन नहीं किया। बोले no problem, if you are saying let's do it. उन्होंने अपने सेक्रेटरी को बुलाया, बोले कल ये दीवार ग्रीन हो जानी चाहिए, और वो उन्होंने कर दी। उसके बाद उनका vastu कैसा चला वो आपने उनका वीडियो मेरे इंस्टाग्राम पे सुना ही है। उनकी लाइफ में वो अपॉर्चुनिटीज़ खुली, काम को लेके, एडवर्टाइजमेंट्स को लेके, उनके कॉन्फिडेंस को लेके। Confidence wise I tell you, she is the best mother, best wife. अपने ऊपर, अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस के लिए, अपनी हेल्थ के ऊपर अगर कोई अगर इतना ध्यान देता है, मैंने किसी बंदे को नहीं देखा जिस तरीके से वो देती हैं। अगर आज अगर आप उनका चैनल फॉलो करोगे तो आई थिंक जितना योगा के ऊपर और हेल्थ के ऊपर हमारे यहाँ पर सेलिब्रिटीज़ में से शिल्पा जी नॉलेज दे रही है, कोई दूसरा सेलिब्रिटी शायद ही देता हो, क्योंकि वो जेन्युइन नॉलेज है एंड खुद के ऊपर इम्प्लीमेंट करके दे रही है।
अच्छा, एक चीज़ और, अगर उनकी लाइफ में कुछ तकलीफ आई शिल्पा जी की लाइफ में, तो उन्होंने उस चीज़ को कैसे हैंडल किया?
अगर मैं स्ट्रेंथ वाइज बोलूँ और माइंड वाइज बोलूँ, शी इज़ सो पावरफुल। कभी-कभी हमारे पास हमारे कुछ टूल्स होते हैं जो हम यूज़ करते हैं vastu में देखने के लिए, negative and positive energies.
Tools जैसे कि
टूल्स हमारे को महावास्तु में हमारे गुरुजी ने कुछ टूल्स प्रोवाइड किए हैं। दोज आर लाइक एंटीनाज, वो छोटे टूल्स हैं जिससे हम एनर्जी नापते हैं जगह की जाके। सो मैं उनके घर में फ्रीली घूम रहा था, एक एनर्जी चेक कर रहा था किसी जगह की, मेरे को नहीं पता था शिल्पा मेरे पीछे एकदम खड़ी है। वो टूल नेगेटिव चल रहा था उस एक पर्टिकुलर जोन में, एंड जब मैं वो टूल चेक करता हूँ तो मैं मेरे एक ध्यान में होता हूँ कि मैं ज़्यादा यू नो इधर उधर देखता नहीं हूँ, एंड सडनली वो टूल रुकता है और वो पॉजिटिव चलना शुरू हो जाता है। And I got little confuse कि ये क्या हुआ, एंड आई टर्न अराउंड तो देखा पीछे शिल्पा खड़ी है। आई वाज लाइक बॉस, इसको बोलते पॉजिटिविटी, कि टूल भी अपने आप पॉजिटिव हो गया। उस इंसान के अंदर वो पॉजिटिविटी होना बहुत ज़रूरी है। एंड जैसे मैंने आपको बोला कि वो एक ऐसी स्ट्रॉन्ग मदर है, अपने बच्चों के ऊपर जो वो ध्यान देती है, उनकी हर एक इतने बिजी शेड्यूल में भी वो ध्यान देना, अपने हस्बैंड के साथ उनका इंटरेक्शन में, आज उनकी मदर इन लॉ है, उनकी मदर है, as a you know daughter, daughter in law, she is very good, मतलब एक्सीलेंट आई वुड से। जो भी उनकी लाइफ में प्रॉब्लम आई उन्होंने उसको इतने स्ट्रांगली हैंडल किया, शायद ही कोई पर्सन कर पाए।
सर अगर मैं पूछूँ कि अ, कि आपने किसी जगह पे vastu किया और उस चीज़ का असर दिखने में, जैसे कि लोग कहते हैं कि जल्दी हो जाना चाहिए, कितने टाइम में होगा, तो vastu में ऐसा कुछ स्पेसिफिक टाइम है, स्टैंडर्ड टाइम है कि इतने टाइम में आपको दिखता है रिजल्ट, या फिर वो पर्सन टू पर्सन या जगह पे डिपेंड करता है?
See what happens, I tell you, it depends कि आपके उस पर्टिकुलर, जैसे मैंने पहले वर्ड यूज़ किया, रायता कितने सालों से फैला हुआ है काम का। अभी किसी किसी का ऐसा होता है कि उन्होंने जस्ट अभी घर मूव किया है और प्रॉब्लम स्टार्ट हो गए, और किसी किसी का ऐसा है कि वो because of wrong myths vastu के बहुत टाइम से रॉन्ग इलाज करते जा रहे हैं, बट क्योंकि सर्वाइवल चल रहा है वो चलते रहते हैं, चलो अभी ये भी ट्राई कर लेते हैं, अभी वो भी ट्राई कर लेते हैं। सो ऐसे भी मेरे को बहुत क्लाइंट मिले जिनका प्रॉब्लम आज से नहीं आठ दस साल से चल रहा है। सो मेरा एक ही उनको ये रहता है कि बॉस मेरा vastu करने से आपकी लाइफ में कल के कल कोई चमत्कार नहीं होने वाला, टाइम लगेगा, बिकॉज आपका माइंड जो है वो फाइन ट्यून होगा इस एनवायरनमेंट के साथ, जिसमें थर्टी टू सिक्सटी डेज का मिनिमम टाइम लगेगा।
अच्छा।
फिर आप ही अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालोगे, बिकॉज सी प्रॉब्लम अगर आपकी लाइफ में क्रिएट हुई है तो वो कोई और नहीं कर पाता, आप ही करते हो, चाहे वो लीगल है, चाहे वो फाइनेंशियल है, चाहे वो रिलेशनशिप वाइज है, चाहे वो बच्चों वाइज है, आप किसी भी सेक्टर की आपकी प्रॉब्लम क्रिएट आपके द्वारा ही हुई है, क्योंकि आपके सबकॉन्शियस माइंड और कॉन्शियस माइंड में वो सिग्नल जो है वो प्रॉपर नहीं गए जब उनको किस तरीके से रिएक्ट करना था। अब जब हम उसको एनवायरनमेंट को बैलेंस करेंगे तो आपका सबकॉन्शियस माइंड धीरे धीरे काम करना स्टार्ट करेगा और राइट स्टेप्स लेने शुरू करेगा। जब वो राइट स्टेप लेगा ऑटोमेटिकली चीज़ें सही हो जाएंगी, बट टाइम लगता है।
And sir how do I figure out कि that he is a genuine vastu expert, ये कैसे पता लगे इंसान को?
मेरा आज आपके चैनल के ज़रिए अगर मैं ये मैसेज देना चाहूँगा ना, तो एक राइट vastu consultant या एक एक्सपर्ट जो अच्छे से काम करेगा, अगर वो बिना फ्लोर प्लान के ग्रिड किए, राइट डिग्री लिए काम कर रहा है। देखिए कई लोग हैं जो बहुत एक्सपर्ट हैं, पिछले पच्चीस तीस सालों से, पचास सालों से काम कर रहे हैं, जो राइट काम कर रहे हैं, उनके अंदर आज वो गुण आ चुके हैं, उनके अंदर वो एक you know एक शक्ति आ चुकी है कि चलो ठीक है, इस सब्जेक्ट को लेके उनको ऊपर वाले का कुछ आशीर्वाद है, कुछ देन है, तो वो राइट कर देंगे। लेकिन without floor plan, without proper grid, without you know explaining to your client, आधी से ज़्यादा प्रॉब्लम हमारे देश में ये है कि vastu consultant या एस्ट्रोलॉजर बताता है कि आपकी लाइफ में प्रॉब्लम क्या चल रही है, बजाय क्लाइंट आपको बताए। हमेशा मैं मेरे क्लाइंट को ये बोलता हूँ कि जब मैं आया हूँ आप प्लीज़ अपनी पूरी फैमिली को लेके बैठिए। आधे से ज़्यादा लोग क्या करते हैं, मेरा हस्बैंड बिलीव नहीं करता, मेरी वाइफ बिलीव नहीं करती, मेरा ये बिलीव नहीं करता, we want to do vastu. और प्रॉब्लम किसके साथ है? जो बिलीव नहीं करता उसी के साथ इनकी प्रॉब्लम है। सो, मेरे लिए बहुत अच्छी बात है अगर वो बिलीव नहीं करता। मैं तो मेरे क्लाइंट्स को बोलता हूँ, जब मुझे कोई ये बोलता है ना कि मेरे हस्बैंड बिलीव नहीं करते या मेरी wife, I I say thank you they don't believe, because जो बिलीव करता है उसके अंदर से वो मिथ्स को निकालने में टाइम लगता है। वो गूगल में पढ़ के मिथ्स, वो इंस्टाग्राम में जाके मिथ्स, वो you know किसी पिरामिड की ऐड देख के मिथ कि मैं इसको यहाँ लगा लूँगा तो इससे सब सही हो जाएगा।
मैं ऐसे क्लाइंट्स को भी, मेरे को रिसेंटली कहीं पे एक you know vastu के ऊपर बोलने को मिला था, तो मैंने ये बोला था कि जिसको नहीं इंटरेस्ट है ना इस सब्जेक्ट में, मेरे लिए वो पता है कैसा है। जब मैं दुबई में था, मैंने ड्राइविंग लाइसेंस अपना अप्लाई किया था। सो ड्राइविंग लाइसेंस में दुबई और अगर आप बाहर की कंट्रीज़ में जाते हो तो बहुत टाइम लगता है आपको मिलने के लिए, बहुत क्लासेस लेनी पड़ती हैं। सो वहाँ पे वो लोग क्या बोलते हैं पता है, क्लास जब होती है, who's from India, who's from Pakistan, who's from Bangladesh, तो आपको हाथ खड़ा करना पड़ता है। उनको वो बोलते हैं इनको रोके ये साइड बिठा दो, उनकी क्लासेस बढ़ा देते हैं। क्यों? यूरोपियंस की नहीं बढ़ाते और अमेरिकन्स की नहीं बढ़ाते, या जो न्यू स्टूडेंट आए हैं जिन्होंने आज तक गाड़ी नहीं चलाई उनकी नहीं बढ़ाते, क्योंकि उन लोगों को एक सिस्टम फॉलो करना आता है। हमारे यहाँ पे उनको पता है कि अगर उसने इंडिकेटर राइट का दिया है तो ये शायद वो बोल रहा है कि तू राइट से निकल जा,
<laughs> सही बात है।
क्योंकि मिथ है, आधे लोगों को उल्टे रास्ते में यू टर्न लेने में मज़ा आता है। सो इस सब्जेक्ट में भी मैं सेम बात बोलता हूँ कि जिसको नहीं आता है ना, उसको मैं जब समझाऊंगा बैठ के फ्लोर प्लान पे और कुछ चीज़ें दिखाऊंगा हमारे महावास्तु की, सो वो समझेगा कि आप क्या प्रैक्टिकल बात कर रहे हो। फिर आप क्लाइंट से पूछो कि सर अब आप अपनी प्रॉब्लम बताओ, vastu तो ये है, अब आप अपनी प्रॉब्लम के चार पॉइंट्स मेरे को दोनों बता दो, हस्बैंड और वाइफ दोनों बता दो, फिर मैं उसके ऊपर काम करूंगा। वहाँ पर मैं ब्रेक लूँ। तो इसीलिए मैं चाहता हूँ, आपने बोला राइट और रॉन्ग कैसे मालूम पड़े कि ये जेन्युइन है कि नहीं है। सो आई से जेन्युइनिटी अगर आपको फॉलो करनी है vastu की, पहले तो फ्लोर प्लान। कई लोग तो फ्लोर प्लान बनाना ही नहीं चाहते अपने घर का, फीस देंगे लाख रुपए की, पचास हज़ार की फीस देंगे, दो लाख की फीस देंगे, बट पाँच हज़ार का फ्लोर प्लान नहीं बनाएंगे। आप उनको बोलो सर एक फ्लोर प्लान बना लो, ड्राफ्ट मैं दे देता हूँ। हमने क्या किया है, कुछ स्टूडेंट्स हायर किए हुए हैं जिनको हम कॉलेज के बाद बोलते हैं जा तू बेटा प्लान बना दे इनका, क्योंकि वो चार्ज कम करते हैं और वो स्टूडेंट्स को भी कमाने को अभी से मिल जाता है। Instead of sending some hi fi interior designer जो उनको पचास हज़ार प्लान के चार्ज कर ले और फिर मैं अपनी फ़ीस लूँ, सो मैं इंटर्न्स को ये काम देता हूँ। अब वो इंटर्न्स का बेचारे का क्या होएगा, पाँच से दस हज़ार के अंदर, depend on the your house size, उनको वो चुभता है। जबकि वो आपकी घर की ब्लड रिपोर्ट है, जैसे आपके घर ब्लड का सैंपल निकालते हैं आपकी बीमारी के लिए, वो एक्चुअल ब्लड रिपोर्ट है आपके घर की, वो बताएगी गलत कहाँ है और सही कहाँ है। तो जिसने फ्लोर प्लान के ऊपर काम किया, जिसने वो सोलह जोन्स पे काम किया, महावास्तु की जो हम टेक्निक बात करते हैं, वो आदमी गलत बात करेगा ही नहीं, वो आपको राइट जगह पे लेके जाएगा। और जो आपके घर की प्रॉब्लम आपको नहीं बताए, पहले आपसे सुने की प्रॉब्लम क्या है। जैसे डॉक्टर के पास जाके आप अपनी प्रॉब्लम बताते हो कि मेरा पेट दुख रहा है, सर दुख रहा है, कि टांग दुख रही है, वो उसकी गोली देगा।
सर कई बार ऐसा हो जाता है ना, कोई बिना पूछे आपकी दिक्कत बता दे तो आदमी सोचता है अरे इसको तो सब पता है यार, यही है जो है।
उसमें ज़्यादा विश्वास करते हैं लोग।
देखो आज मैं आपको बताता हूँ, हर किसी की लाइफ में तीन प्रॉब्लम तो है ही।
पैसा।
उसका, उसकी स्ट्रेंथ कितनी है प्रॉब्लम की उसके ऊपर डिपेंड करता है। पैसा हर किसी को चाहिए, हर किसी की प्रॉब्लम है, पेमेंट लेट आ रही है, ठीक है, किसी की बड़ी हो जाती है प्रॉब्लम, कर्जे में डूब जाते हैं। सेकंड, फैमिली मेंबर्स। आज रिलेशनशिप्स को लेके अगर मैं बात करूंगा तो हर किसी की लाइफ में कुछ ना कुछ अनबन तो है ही यार, किसी की घर में है, किसी के बाहर है, बिजनेस में है, किसकी नहीं है।
सही बात।
थर्ड, हेल्थ। सो अगर आप किसी के घर पे जाके उसको इन तीनों टॉपिक्स में से किसी एक टॉपिक की प्रॉब्लम बोल दोगे तो वो तो बोलेगा हाँ है। उल्टा ये आपने एज अ vastu consultant और एज अ एस्ट्रोलॉजर आपने अपने लिए एक कर्म खराब कर लिया ये बोल के, क्योंकि वो बेचारे के सबकॉन्शियस माइंड में आपने ये प्रॉब्लम डाल दी। अब वो उसके बारे में सोचता रहेगा, उसको इलेबरेट करता रहेगा और नहीं भी होगी तो प्रॉब्लम हो जाएगी। सो, हमारे को जो हमारे गुरुजी ने समझाया वो यही समझाया कि आप पहले प्रॉब्लम सुनो, उसको नोट करो, फिर उसको उस प्लान के साथ मैच करके रिजल्ट दो, और उसका रिजल्ट ना आए ये हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है।
सर आपके ना रियल लाइफ एग्जांपल के साथ बात करते हैं, आपके किसी क्लाइंट कुछ फेस कर रहा हो और उन्होंने आपको बताया फिर आपने वो सॉल्व करके दिया हो।
सो, मैं अपनी केस स्टडीज़ के ऊपर बात करता हूँ, आपको मैं अपनी दो से तीन केस स्टडीज़ आज बताऊंगा। तो फर्स्ट केस स्टडी लेते हैं, एक मेरे क्लाइंट थे जिनका बेटा पढ़ाई में बहुत एक्सीलेंट था, बहुत अच्छा चल रहा था। उनकी उनकी वरी ये थी कि उनको उनके बेटे के पढ़ाई का थोड़ा प्रॉब्लम हुआ है जब से वो नए घर में गए हैं। तो मेरे को बुलाया उन्होंने, मैं गया घर पे, सेम प्रोसीजर हमने फॉलो किया। उन्होंने पहले प्लान बनवाया, मैंने वो प्लान कैरी किया, उनके साथ डिस्कस किया, सब हमने पेपर पे नोट डाउन किया। सो मैंने क्या नोटिस किया कि वो उनका जो बेटा है वो गलत जोन में आ गया है। अब उन्होंने क्या किया था, vastu को नॉर्मल फॉलो करते करते यूट्यूब और यहाँ से सुन के वेस्ट समझ के अपने बेटे का बेडरूम वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में बना दिया और उसकी जो स्टडी टेबल थी, जो बुक्स थी, उससे रिलेटेड भी सारा सामान वहाँ था। अब उन सोलह जोन्स में से वेस्ट नॉर्थ वेस्ट जो जोन है वो क्या जोन है? वो डिप्रेशन का जोन है। और उसकी स्टडीज़ को लेके वो जो बच्चा हमेशा एक्सीलेंस कर रहा था पढ़ाई में, वो उसके मूड्स जो थे, उसके मूड स्विंग्स चेंज हो गए। वो बेचारा कम परसेंटेज लाने लगा। अब माँ बाप बच्चे को ब्लेम कर रहे हैं कि तू पढ़ नहीं रहा, तेरा ये नहीं हो रहा। बच्चा तो बेचारा एक्सीलेंट रहा है, तुम प्रॉब्लम समझ लो बेचारे वो कहाँ से आए। तो मैंने उनके बेटे के साथ बैठ के बात की, तो उसने मेरे को बोला ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, generally I feel somewhere low mood, मेरे को इच्छा नहीं हो पाती, जैसे ही बुक उठाता हूँ तो कभी टीवी की तरफ ध्यान चला जाता है, कभी किसी और चीज़ में ध्यान चला जाता है। तो मैंने उनका जोन क्या चेक किया, जो हम बोलते हैं कि पढ़ाई के लिए अच्छा जोन है, जो वेस्ट और साउथ वेस्ट के बीच में आता है, वेस्ट साउथ वेस्ट जोन, वहाँ जाके जब चेक किया तो वहाँ उनके मॉम डैड का रूम था, वहाँ पे टीवी लगा हुआ था, नीचे कुछ एंटरटेनमेंट्स की यू नो चीज़ें पड़ी हुई थी, तो बेटे का ध्यान बार बार वहाँ जा रहा था। Instead of doing in study, वो पढ़ाई के जोन में गलत सामान पड़े होने की वजह से, और उसका बेडरूम गलत जगह पे था। तो मैंने वो, क्योंकि ऑप्शन थी बेड मूव करके उसका जोन चेंज करने की, वो हमने चेंज किया। माँ बाप को ये भी बोला कि अभी चेंज किया है तो इसका मतलब ये नहीं कि ये कल से एक्सीलेंट हो जाएगा, you have to give him some time. See हमारे यहाँ प्रॉब्लम क्या है ना, माँ बाप बच्चों से एक्सपेक्ट बहुत करते हैं। पहले हमारे टाइम पे, अगर मैं आप लोगों की भी बात करूँगा, उस डेट के टाइम पे अगर आप 60 से पैंसठ परसेंट ले आते थे ना, तो एक लगता था वाह क्या मार्क्स लेके आया मेरा बच्चा। आज क्या हो गया है, आज उम्मीद बढ़ चुकी है, अब चाहिए 90 से 95, उसके नीचे आता है तो हम ही बच्चे के लिए घर में डिप्रेशन का माहौल बना देते हैं कि तू ये क्या करके आया है। जब हम उससे पूछते नहीं है कि बेटा प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, तू रीज़न बता, बैठ जा, और वही उसका मजाक हम दुनिया में चार लोगों के सामने बनाते हैं। हमारा बेटा तो पढ़ता ही नहीं जी। जब घर में मेहमान आते हैं they start. Instead of doing that, hire a right vastu consultant, understand the problem. West south west में आप बच्चों की किताबें और स्टडी टेबल रख दो, मैं बोलता हूँ चालीस परसेंट लाने वाला भी सत्तर परसेंट ले आएगा, अगर उसका फोकस राइट रहेगा। नॉर्थ ईस्ट अगर घर का बैलेंस है, उसका फोकस सही है, वो हंड्रेड परसेंट एक्सीलेंस करेगा ही करेगा, कोई दो राय नहीं है। सेम वे मैं अपनी एक और केस स्टडी बताता हूँ आपको, जो कि मेरी आज आप लोगों के साथ इस पॉडकास्ट को करने के लिए मेन केस स्टडी है। एक फैमिली से मेरे को फ़ोन आता है कि आपको हमारा घर विजिट करना है, जिन्होंने रेफरेंस दिया था, ये बच्चों के बारे में ही आएगी। फर्स्ट हमने किया स्टडी के ऊपर कि थोड़ा सा उन्होंने हिंट दिया था मुझे, क्यों बाकी तो देखो जब हमारे पास फ्लोर प्लान आता है ना, फ्लोर प्लान को देख के आधी प्रॉब्लम मालूम पड़ जाती है। But as I told you, we are not as a Mahavastu consultant और Acharya, we are not allowed to say the problem. We need to hear from the person जिसने हमें बुलाया है, क्लाइंट जिसने बुलाया है, उससे सुनो पहले। तो नए नए घर में शिफ्ट हुए थे, अभी छः महीने ही हुए थे घर में आके उनको। थोड़ा बिजनेस डाउन है, थोड़ा हेल्थ इशू है, बेटा बेचारा थोड़ा डिप्रेशन में है, समझ में नहीं आ रही क्यों है। Because as a you know Indian parent हम उस बात को डाइजेस्ट नहीं कर पाते कि अगर कोई चीज़ गलत हो रही है उसका राइट तरीके से डिस्क्रिप्शन सामने वाले को दे के जो कंसल्टेंट आया है इसको हम राइट चीज़ बता दें तो ही वो राइट एडवाइस देगा।
तो बात शुरू हुई उनके मेन जो घर के मेंबर थे, हस्बैंड थे, उनसे कि इनको ड्रिंकिंग की हैबिट थोड़ी ज़्यादा हो गई है। ओके, मैंने चेक किया उनका जोन वगैरह, तो जोन में देखा कि वो जैसे साउथ और साउथ वेस्ट के बीच में साउथ साउथ वेस्ट जोन आता है, वो डिस्पोजेबल का जोन है। वहाँ पर जनरली जो बंदा ज़्यादा सोता है उसको ये हैबिट लग जाती है, ठीक है। फिर मैंने नेक्स्ट पूछा तो नेक्स्ट बताया बेटे का, उन्होंने प्रॉब्लम बताई कि बेटा थोड़ा सा हमारा डिप्रेशन में है। तो मैंने उनको पूछा किसी चीज़ का एडिक्शन है क्या? उन्होंने उस टाइम पे भी वो बात टाली। फिर बोला यहाँ पे आके हमारी मम्मी की हेल्थ अच्छी हो गई है, क्योंकि ग्रैंड मदर भी साथ में रहती थी बच्चे की, मम्मी की हेल्थ अच्छी हो गई है। वाइफ को पूछा तो वाइफ ने बोला I am okay okay. Husband ने बोला मेरे बिजनेस में लॉस हो गए हैं, बाकी ठीक है, पैसे की कोई ऐसे प्रॉब्लम नहीं है, बट लॉसेस चल रहे हैं। एडिक्शन की बात मैंने वापस रिपीट की क्योंकि मेरे को पूरा कॉन्फिडेंट था कि यहाँ पर ये जोन में इनका डोर आया हुआ है, हस्बैंड ये जोन में सो रहे हैं। और वो बेटे से भी जब मैं बात कर रहा था तो बेटे का जिस तरीके का, he was not looking into my eyes और एनीबडीज आईज। जनरली जब किसी बच्चे को ड्रग की आदत लग जाती है वो आई कांटेक्ट नहीं मिलाता है। तो मैंने वापस रिपीट किया, is there any addiction problem? So they were surprised कि आप कैसे बता सकते हो ये। I said I am not any guru, plan बता रहा है, मैंने कोई सेंस नहीं किया है, ये प्लान में दिखा रहा है। आपके घर का दरवाज़ा वेस्ट नॉर्थ वेस्ट का अगर है, सेंटर के पॉइंट से 280 से 285 डिग्री से स्टार्ट होता है और 305 डिग्री के बीच में वो डोर आता है। अगर वो डोर है, एडिक्शन किसी ना किसी रूप में आनी ही आनी है। जैसे पिताजी को दारू की पड़ गई क्योंकि वो जोन साउथ साउथ वेस्ट था तो उसकी वजह से हो गई। डिस्पोजेबल का जोन है, आदमी वीक में दो बार लेता था, बेचारा पांच बार लेने लग गया। बेटा, और ये पहला केस नहीं है, ऐसे मैंने बहुत केसेस देखे हैं जिन लोगों के घर में सेंटर ऑफ द हाउस से 280 और ये 305 डिग्री के बीच का वेस्ट नॉर्थ वेस्ट का जोन का डोर है, उन घर में ये प्रॉब्लम है ही। अब कई बच्चे दिखाते नहीं है घर में, छुपके कर लेते हैं, बट वो एक स्टेज में आके मालूम पड़ता है जब उनकी हेल्थ ख़राब होती है तब वो सामने आती है चीज़, बट कुछ केसेस में पहले ही पता चल जाता है। उनके घर में थैंकफुली ये था कि दो डोर्स थे, तो मैंने उनका जो मेन कंस्ट्रक्टेड एरिया का डोर था जो वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में था वो मैंने बंद करवा दिया, और बैक साइड में एक डोर आ रहा था जो टूवर्ड्स यू नो साउथ के वहाँ से निकल रहा था पॉजिटिव डिग्री में, मैंने वो खुलवा दिया। बोला अभी ये डोर आप बंद कर देना टेम्प्ररी, इससे आप रिजल्ट देखना। और जो बाहर का गेट था, उनका मेन गेट भी एक्चुअली उसकी वजह से वो भी उसी डायरेक्शन में आ रहा था। आई सेड बाहर के गेट का हम ट्रीटमेंट कर लेते हैं, यू नो हमने कलर करके उसको ट्रीट कर लिया, सब कर लिया।
पीछे का डोर यूज़ करने से ही उनके बेटे की हेल्थ में और उसकी एडिक्शन में उनको फ़र्क दिखाई दिया। उसके बाद बिकॉज़ उनको वो समझ में आ गई कहानी कि ये vastu की वजह से हो रहा है। अब बेटे की ठीक है, अब बेटा उसकी संगत वैसी बन गई। होता क्या, देखो जब आप ऐसे जोन्स में चले जाते हो ना, तो वो ऑटोमेटिकली आपको संगत में ले जाता है, आपका फ्रेंड सर्कल भी वैसा बनने लगता है, आप उस जगह की तरफ अपना अट्रैक्शन बढ़ा देते हो। नॉर्मल ड्रिंकिंग हैबिट्स थी, आप गए, देखो आज क्या है, एज अ यंगस्टर सारे बच्चे जाते हैं क्लबिंग करने के लिए, कुछ रॉन्ग नहीं है। इसका मतलब ये नहीं कि सारे के सारे बच्चे ड्रग एडिक्ट हो गए। बच्चों को अपनी चॉइस पता होती है कि मुझे ये करना है और ये नहीं करना है। बट जो बच्चा इस, इस रीज़न से, इस रॉन्ग vastu की वजह से उसकी तरफ बढ़ गया, उसकी तरफ उसके कदम चल पड़े, उसने एक बार वो चख लिया तो वो आदत पड़ गई, फिर वो कंटिन्यू वो बिहेवियर चलता रहा। तो उसके दो महीने बाद जब वो फैमिली को समझ में आई ये बात, उन्होंने वो घर ही बदल दिया। And within six months that boy was out of this thing, any addiction, क्योंकि वो जोन ही वैसा था।
तो vastu आपकी इन चीज़ों में भी हेल्प कर सकता है।
हंड्रेड परसेंट कर सकता है vastu. देखो मैं ये नहीं बोलता हूँ कि एस्ट्रोलॉजी इतनी स्ट्रांग नहीं है, एस्ट्रोलॉजी का अपना एक रोल है, बट आज क्या हो गया, देखो दुनिया फास्ट हो चुकी है, हमारे अर्थ के मूवमेंट फास्ट हो चुके हैं। सारे साइंटिस्ट बता रहे हैं कि धरती जिस स्पीड में पहले घूमती थी उससे ज़्यादा फास्ट घूम रही है, राइट? ये आपने भी सुना होगा। तो अगर अर्थ एज अ प्लैनेट की मूवमेंट फास्ट हो चुकी है तो बाकी प्लैनेट्स की भी मूवमेंट अलग हो चुकी है, तो कहीं ना कहीं उनमें आपस में एक वेरिएशन आ रहा है। तो एस्ट्रोलॉजी में उनकी कोई भी प्रिडिक्शन में वेरिएशन आ सकता है, लेकिन जो ये एनवायरनमेंट है जहाँ आप रह रहे हो, जो आपका ये जगह है, ये तो सेम ही है ना। रोज़ इसी में आके उसी बेड पे सोना है, रोज़ वहीं डाइनिंग टेबल पे बैठ के खाना खाना है। वेस्ट नॉर्थ वेस्ट का जो मैंने आपको ड्रग एडिक्शन का बताया, वहाँ का मैं आपको एक और चैलेंज करता हूँ। चलो बंदा सो रहा है वो तो एक अलग बात है, वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में अगर आप अपने बच्चों की फ़ोटो भी लगा दोगे तो भी उनको आदत पड़ जाएगी, क्योंकि वो फोटो में क्या हो गया, उसकी प्रेजेंस 24 घंटे है।
तो सर ये आप एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर हो कि अगर बच्चा अगर ड्रग्स में है तो वेस्ट ऑफ नॉर्थ वेस्ट में
कुछ ना कुछ एक्टिविटी जरूर उस बच्चे की है घर के अंदर, कुछ ना कुछ वो वेस्ट नॉर्थ वेस्ट से लेना देना है या साउथ ऑफ साउथ वेस्ट से लेना देना है, डिस्पोजेबल जोन से या आपके ये डिप्रेशन जोन से लेना देना है।
सौ परसेंट।
अगर ड्रग्स की आदत नहीं है और बच्चा बहुत ज़्यादा चर्निंग में है, बहुत ज़्यादा थॉट प्रोसेस में है, किसी की सुनता नहीं है, तो ईस्ट साउथ ईस्ट वो डायरेक्शन है। ईस्ट साउथ ईस्ट चर्नी और एनजाइटी की है, उसमें उसका कुछ लेना देना होगा। या एनजाइटी के लिए मैं बोलूँगा नॉर्थ ईस्ट में चेक कर लो, शायद आपकी वॉशिंग मशीन पड़ी हो।
जोन्स के ऊपर मैं ज़्यादा क्लैरिटी इसलिए नहीं डिस्क्राइब कर रहा हूँ कि आप you know layman's language में आप समझ सकते हो। आप मेरे इंस्टाग्राम पे या दूसरों के इंस्टाग्राम पे आपको ये जो सोलह जोन्स हैं उसमें बहुत क्लैरिटी दिया गया है। महावास्तु की वेबसाइट पे जाके आप चेक कर सकते हो सोलह जोन्स के मीनिंग्स क्या हैं, वो सब क्लैरिटी में दिए हुए हैं, इसलिए मैं ज़्यादा डिस्क्राइब नहीं कर रहा। मैं प्रॉब्लम से रिलेटेड, केस स्टडीज से रिलेटेड प्रॉब्लम्स बता रहा हूँ।
बट एनीवेज जो जनता ये सुन रही है वो खुद से तो वो डायरेक्शंस नहीं सेंस कर सकते ना, एक vastu एक्सपर्ट की तो नीड।
हाँ देखिए, आज आपके एरिया में सब जगह पर vastu कंसल्टेंट्स हैं, पूरे हिंदुस्तान में अच्छे vastu कंसल्टेंट्स हैं, महावास्तु के कंसल्टेंट्स पूरे इंडिया में है। महावास्तु से ट्रेंड, महावास्तु में अलग-अलग लेवल ऑफ स्टडी है, from a basic course to Acharya course. अगर मैं गलत नहीं हूँ तो more than ten thousand vastu consultant अभी तक ट्रेंड हो चुके हैं ऑल ओवर इंडिया में। आप वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हो, आपको हर जगह मिलेंगे। और वो भी कोई भी महावास्तु कंसल्टेंट अगर बिना फ्लोर प्लान के आपसे बात कर रहा है और ये बोल रहा है कि मैं महावास्तु कंसल्टेंट हूँ, तो वो गलत है, क्योंकि महावास्तु वालों को बिना प्लान के तो अलाउड ही नहीं है vastu करना। और एज अ लेमैन मैं आपको बताता हूँ, चलो आप अपने घर के सेंटर में खड़े हो जाओ, आप अपने घर के सेंटर में खड़े हो जाओ।
बट वो सेंटर पता लगाना भी तो एक टफ जॉब है ना एक आम आदमी का।
देखिए, एक एज अ लेमैन के लिए मैं ऐसे बोलूँगा कि आप अपने कदम से नाप लो कि कितनी लंबाई और चौड़ाई है अपने घर के अंदर, उसके बाद आप अपने सेंटर में आ जाओ। नहीं तो एक और बात बताता हूँ, आप अपने घर में जो वॉक करते हो ना, यहाँ से वहाँ जाते हो, इस बेडरूम से उस बेडरूम में जाना, किचन में जाना, दरवाजे पे जाना, लिविंग रूम में आना, आप ये चेक करो कि आपके सबसे ज़्यादा फुटस्टेप कहाँ आ रहे हैं। कोई एक जगह घर की ऐसी होगी जहाँ सबसे ज़्यादा आपको क्रॉस करना पड़ता है वो पॉइंट आने जाने के लिए, उसको सेंटर मान लो। अगर आपका घर थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा है, एल शेप में है, या you know आजकल बिल्डिंगों में थोड़ा शेप्स चेंज हो जाती है, आप जहाँ आपके कदम सबसे ज़्यादा पड़ते हैं उसको नाप लो। वरना अगर स्ट्रेट हाउस है, रेक्टेंगुलर है या स्क्वायर है, तो आप ना आराम से टाइल्स गिन सकते हो यार, आजकल तो टाइल्स लगी हुई हैं, टाइल्स गिन लो। सेंटर में जाओ, कंपास खोलो मोबाइल पे, उसको थोड़ा शफल करो, या महावास्तु की ऐप डाउनलोड कर लो, उसमें तो सोलह जोन का कंपास दिया हुआ है प्रॉपर, आप वो ऐप डाउनलोड कर लो। वहाँ से अगर आपको उसमें भी दिक्कत आ रही है, आप सोलह जोन का महावास्तु का प्रिंट आउट निकाल लो जोन्स का, सेंटर में खड़े हो जाओ, डिग्री से चेक करो, रिलेट कर लो प्रॉब्लम से, उस पर लिखा हुआ है सामने कि क्या प्रॉब्लम क्या है, जोन में क्या है। सो, जैसे मैंने बताया एंजाइटी के जोन में हम बात कर रहे थे, तो ये तीन जोन्स ऐसे हैं जिससे ये प्रॉब्लम आनी ही आनी है। मतलब, और बच्चों के केस में मैं आपको सच्ची एक बात बोलूँ, मैं उन माँ बाप को बोलता हूँ कि vastu बच्चे का ख़राब नहीं है, तुम्हारा ख़राब हुआ हुआ है, because you don't give that kind of time to your child. उससे बात नहीं कर रहे हो, उसकी रियल प्रॉब्लम को समझ नहीं रहे हो। समझो कि प्रॉब्लम क्या है। आज मैं आपको इसके ऊपर ही एक बात करता हूँ। जैसे हम लोग vastu करने जाते हैं, बहुत सारी जॉइंट फैमिलीज़ हैं हमारे यहाँ पर, बहुत प्रथा है कि जॉइंट फैमिलीज़ में बड़े बिजनेस चल रहे हैं एंड you know बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ हैं, बड़े बड़े बिजनेस हाउस हैं, उनके बड़े बड़े ऑफिस हैं, बड़े बड़े घर हैं। बच्चों को उन्होंने अमेरिका भेजा होता है पढ़ने के लिए, लंदन की यूनिवर्सिटीज़ में भेजा हुआ है, सिंगापुर में भेजा हुआ है। बच्चे पढ़ के वापस आ जाते हैं बिकॉज पता है फैमिली बिजनेस है, उसको रन करना है। जब बच्चे वापस आते हैं ना, मैंने एक चीज़ नोटिस की मेरे बहुत क्लाइंट्स के साथ कि उस घर के अंदर, उस ऑफिस के अंदर वो बच्चे की कोई सुन ही नहीं रहा है। आज भी वो ओल्ड मेट पे, आज भी वो पिताजी या दादाजी ही चला रहे हैं बिजनेस को। एंड then they से हमारे बच्चे तो जी काम ही नहीं करते, देखो हमें ही करना पड़ रहा है सब आज भी। मैं उनको पूछता हूँ बुलाया क्यों आपने? हमारे को बिजनेस में ना ये हो गया है प्रॉब्लम, ये ऐसे हो गई है। प्रॉब्लम उनकी ये है कि उनका एनवायरनमेंट ऐसा हो चुका है कि वो लाइफ में अपग्रेड ही नहीं करना चाहते, अपडेट ही नहीं होना चाहते। क्यों? क्योंकि वो यंग जनरेशन कुछ चेंज लाना चाहती है जो इनको मंजूर नहीं है।
तो ये vastu का पार्ट है आप कह रहे हैं।
हंड्रेड परसेंट है। आप मुझे एक बात बताओ, मैं वो दादाजी या वो पिताजी से पूछता हूँ नोकिया का फ़ोन क्यों नहीं यूज़ कर रहे, एप्पल फोर्टीन क्यों लिया हुआ है, नोकिया कर लो ना यूज़। अब अपग्रेड किया ना, नोकिया से आए ना आईफोन फोर्टीन पे, तो काम में क्यों नहीं कर रहे? अगर कोई यंग जनरेशन आई है, वो कुछ नया तरीका बताना चाहती है, सुन लो एक बार, इम्प्लीफाई कर। मैं ये नहीं बोलता कि आप अपने करंट बिजनेस में आज के आज इम्प्लीफाई कर दो। आपके पास इतना सिस्टम है कि आप अपने ही प्रोडक्ट का या अपनी ही चीज़ का एक साइड बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, और जहाँ इस बच्चे को बोल सकते हो चल तू कर, उसको एक कॉन्फिडेंस दे सकते हो। तो प्रॉब्लम क्या है, बच्चा तो पढ़ के आया है, उसके पास तो कॉन्फिडेंस फुल है क्योंकि वो बाहर की दुनिया देख के आ गया है, कैसे बिहेव करना है, क्या नया हो सकता है। आप इस जगह से हिले ही नहीं हो, आपको जो रिक्वायरमेंट आ रही है आप उसी को फुलफिल करते जा रहे हो, उसको अपग्रेड नहीं कर रहे। बच्चों को चांस दो, उनको एक बार करने का मौका दो। आप मौका ही नहीं दोगे और बाद में बोलोगे तो कुछ करता ही नहीं, तो रात को पार्टी करने चला जाता है जी। ऐसे बहुत सारे लोग हैं मेरे पास जिनका बच्चों के लिए ये प्रॉब्लम है कि सर ये तो हफ्ते में तीन दिन पार्टी होती है जी इनकी, तो चार दिन ऑफिस आ जाते हैं नाम के लिए। उन नाम के लिए वो नहीं आते, तुम उनको नाम के लिए बुलाते हो, तुम उनको चांस दो। तुम चांस नहीं देते हो, बेचारे करे क्या, कुछ और कर नहीं सकते, कुछ और करने जाते हैं, तुम उसको डिमोरलाइज कर देते हो। ये क्या है, हमारा इतना बड़ा बिजनेस है, तुम संभाल नहीं रहे।
तो इस केस में आप vastu में क्या चेंज करते हो?
सो, vastu में हम इस चीज़ में ये चेंज ला सकते हैं कि कहाँ पर ये जो मेंटेलिटी है, ये जो फोकस है, रिस्ट्रिक्टेड है, इसको कैसे खोला जाए।
कैसे अपग्रेड किया जाए, उस ऑफिस को कैसे अपग्रेड पे लाया जाए। सबसे बड़ा मैं आपको इसका रीज़न बताता हूँ। आज भी वो पापा या वो दादाजी, क्योंकि किसी vastu consultant ने बोल दिया था, तो वो खुद साउथ वेस्ट में बैठे हुए हैं और बच्चों को बिठा हुआ है दूसरे जोन्स में। मैं बोलता हूँ जिस दिन आपकी उम्र साठ साल की हो गई ना भाई साहब, आप अपने बच्चे को जो पच्चीस या तीस की रेंज में आ गया है, कॉलेज ख़त्म हो गया, मास्टर्स हो गया, डिग्रीज आ गई, उसको साउथ वेस्ट में बिठा दो। क्यों? साउथ वेस्ट जोन है रिस्पॉन्सिबिलिटी का। आप चले जाओ वेस्ट में, गेंस में चले जाओ, साउथ में चले जाओ, रिलैक्स वाले जोन में, बच्चे को साउथ वेस्ट में बिठा दो। ना उठाए रिस्पॉन्सिबिलिटी तो बोल देना, ना यूज़ करे अपनी स्किल तो बता देना। बैलेंस होना चाहिए वो जोन, उसके नॉर्मल जो भी ट्रीटमेंट्स देख के उसको राइट जोन में बिठाओ, साउथ वेस्ट में बिठाओ, बच्चे का फोकस, बच्चे का स्किल देखो, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी देखो, अपने आप प्रूव कर देगा। जैसे ही आप भी वहाँ से हटोगे, क्योंकि प्रॉब्लम क्या है, आप रिस्पॉन्सिबिलिटी क्यों नहीं दे रहे दूसरे को, क्योंकि आप उस जोन में बैठे हुए हो, आपको लगता है जैसे जितना मैं कर सकता हूँ उतना दूसरा कोई नहीं कर सकता। प्रॉब्लम वो है, प्रॉब्लम आपकी माइंडसेट की तो है ही, बट एक क्योंकि वो रिस्पॉन्सिबल जोन में बैठ बैठ के आपको ये महसूस होना शुरू हो गया कि ये तो मैं ही कर सकता हूँ। अभी जैसे मैंने एक रिसेंट में किसी फैक्ट्री में ऐसा किया कि मैंने उनके जीएम को साउथ वेस्ट में बिठाया, तो मेरे को बोला अरे जीएम को तुम साउथ वेस्ट में बिठा रहे हो, मैं कहाँ बैठूंगा? मैं बोला आप वेस्ट में आओगे। तो अब क्या था, वेस्ट का कैबिन छोटा, साउथ वेस्ट का कैबिन बड़ा, तो ईगो हैसल कि मैं छोटे में कैसे बैठूंगा और बड़े में ये बैठेगा। तो मैं जिसको real में प्रॉब्लम है उसको ये बोलूँगा कि वो स्पेस का है ना, ईगो छोड़ के थोड़े टाइम के लिए साउथ वेस्ट में जहाँ खुद बैठे हो, अगर आपको प्रॉब्लम है तो, अगेन आई एम रिपीटिंग, अगर प्रॉब्लम फेस कर रहे हो और आपको ये लग रहा है कि आपके टीम मेंबर जो आपके राइट हैंड या आपके बच्चे रिस्पॉन्सिबल नहीं हो पा रहे हैं, उनको बिठाओ साउथ वेस्ट में और खुद आ जाओ वेस्ट में। नहीं मिले रिजल्ट तो बोलना।
सर एक आपकी दुबई भी गए थे आप, एक क्लाइंट ने आपको बुलाया था, थोड़ी वो स्टोरी बताओ, वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग है, आपने हमें ऑफ द कैमरा बताई थी, तो मैं चाहता हूँ उसके बारे में बताओ।
दुबई का मैं आपको बताता हूँ, ये मेरे को रेफरेंस मिला था मेरे बॉम्बे के एक डेवलपर के थ्रू, बिकॉज मैं उनका काम करता हूँ। तो मेरे को एक दिन शाम को फ़ोन आता है कि कल की कुछ अपॉइंटमेंट्स ली हैं, तो मैंने उनको बोला हाँ कल एक अपॉइंटमेंट है। बोले परसों? बोला परसों भी है एक अपॉइंटमेंट। बोले दोनों को पोस्टपोन कर दो। अभी वो क्या है, वो मेरे रेगुलर क्लाइंट है, उनके साथ काम चलता रहता है, तो कभी-कभी फेवर देने के लिए आपको थोड़ा बहुत आगे पीछे करनी पड़ती है अपनी अपॉइंटमेंट। तो मैंने किया। तो बोले कल सुबह की आप फ़ोन चेक करो, आपकी टिकट आ चुकी है, आपको ट्रैवल करना है। तो मैंने उनको पूछा कि नाम तो बताओ किसके पास जाना है, उनका ना फ्लोर प्लान है ना कुछ है। बोले आप जैसे ही ग्राउंड पे उतरोगे आपका काम करने का तरीका मुझे पता है, आपको सब प्रोवाइड करा दिया जाएगा, आप पहुंचो। मैं पहुंच गया एयरपोर्ट, पहुंचा जी सब।
एक्सीलेंट यू नो ट्रीटमेंट सब कुछ था। As soon as I reach their home, अब घर में जब मैं बाहर गाड़ी अंदर घुस रही थी, काफ़ी बड़े फैमिलीज़ का मैंने vastu किया होगा, काफ़ी बड़े बिजनेस हाउसेज का किया होगा। जब मैं इनके घर पहुंचा तो मेरा फील ये था कि ये मैं इस घर का vastu क्या चेंज करूंगा, क्योंकि it was like a palace, mansion palace, and you know servants with the bow, all Europeans.
Mansion type.
So आपको एक यू नो आपका बो के साथ एक यूरोपियन आपकी गाड़ी का डोर खोल रहा है, आपको रिसीव कर रहा है, come mister Acharya, sir is waiting for you. उसकी रिस्ट्रिक्शंस भी मैं देख रहा हूँ कि यहाँ से वो दरवाजे तक लेके जाने की, उसके आगे दूसरा बंदा लेके जाएगा क्योंकि इसके आगे उसको अलाउड नहीं है। I enter the house, lavish, lavish means no words. I was sitting there, boss is coming in 5 minutes, you just wait. So there was a gentleman, I, I can't take his name, he was 75 year old. तो उनका पहला रिएक्शन मुझे देख के ये था, क्योंकि मैं ज़्यादातर मेरे, मेरा, मेरे कोर्स की वजह से, मेरी वो डिग्री की वजह से मेरे नाम के आगे आचार्य जसप्रीत, आचार्य वर्ड आ गया है। तो उन्होंने बोला यार आपका नाम आचार्य है और आपके आने से पहले जितने भी मेरे पास टीवी में आने वाले सब सेलिब्रिटी पंडित आके गए, everybody was with mala and you know rings and, and in a dhoti kurta और अ कुर्ता पजामा। आप तो यार स्पोर्ट्स शूज़, जीन्स और टी शर्ट, आप आचार्य लग नहीं रहे। सो मेरे को थोड़ा टेंशन हो गया, बिकॉज मेरे गुरुजी भी मुझे बोलते हैं कि you know you should always dress in a manner not like a Acharya typical. He says कि यू नो बी डिसेंट, शर्ट होनी चाहिए, but I am not comfortable. मेरे को टी शर्ट और जीन्स में जो एक मुझे अंदर से सेटिस्फेक्शन मिलता है काम करने का, वो अलग ही है। अब एक दो सेकंड के लिए मुझे ये आया कि यार क्या ये आदमी मेरे से नेगेटिव हो गया मेरे क्लोथिंग की वजह से, जबकि मैं इतनी जल्दी नेगेटिव होता नहीं। मेरा कॉन्फिडेंस vastu को लेके मेरा अपना एक माइंडसेट है, क्योंकि वो मेरे माइंड से चलना है, मेरे कपड़ों से नहीं चलना है। vastu मेरे कपड़ों से नहीं होने वाला, मेरे दिमाग से होने वाला है, मेरी लर्निंग से होने वाला है। इस टॉपिक को ख़त्म करके उनका नेक्स्ट था word, but I am very comfortable with you. I am so comfortable कि मैं आज तक आपसे आने वाले पहले किसी बंदे के साथ इतना कंफर्टेबल नहीं था जो मैं आपके कपड़े देख के कंफर्टेबल हो गया हूँ। तो मेरे को भी थोड़ा रिलैक्स लगा कि चल thank God. He saying I can connect with you, I am not scared कि आप क्या बोलने वाले हो अभी। अब वो इतने बड़े आदमी थे, मैंने उनको उनसे टाइम मांगा, मतलब sir I need your 30 minutes to make you understand Mahavastu काम कैसे करता है।
Because you are new to me, मेरी आपसे फ़ोन पे बात नहीं हुई। उनको मैंने महावास्तु के प्रोसीजर्स समझाए, प्लान्स मेरे पास कुछ जो उनके प्लान्स आ चुके थे मेरे लैपटॉप पे, मैंने वो गाड़ी में ही ग्रेड कर लिए थे, उनको दिखाए। फिर मैंने उनसे उनकी प्रॉब्लम पूछी और जब मैंने प्रॉब्लम पूछी तो मेरे को एक ही चीज़ थी कि ये प्रॉब्लम, इतनी बड़ी प्रॉब्लम मैंने आज तक कभी किसी क्लाइंट की सुनी नहीं थी, figures wise. It was a huge figure, because उनकी जो फाइट थी वो लीगल टर्म्स में थी और फाइनेंशियल टर्म्स में थी। फाइनेंशियली अगर मैं बोलूँगा नंबर्स तो वो एक आज की डेट में अगर हम लेंगे तो बहुत बड़े-बड़े बिजनेस हाउसेस के नंबर्स होते हैं।
एक अप्रॉक्स फिगर, अगर रफ फिगर बता दो आप।
It was more than eight thousand crore.
Eight thousand crore.
पूरा।
मेरा सबसे पहला उनको जो एक एडवाइस था वो ये था कि सर vastu अपनी जगह काम करेगा आपके एनवायरनमेंट के साथ, लेकिन ये जो पूरा रायता फैला है ये कितने साल से फैला हुआ है? तो वही सेम था कि जी आठ दस साल तो हो गए, आठ एक साल अप्रॉक्सीमेटली उन्होंने बताया। अब प्रॉब्लम किसके साथ है? आठ हज़ार करोड़ की प्रॉब्लम है तो किसके साथ है? कोई क्लाइंट है, इंडिविजुअल है, कौन है? तो मालूम पड़ा जीसीसी कंट्रीज़ की ही कोई एक गवर्नमेंट है। अब सामने जिसके साथ फाइट भी है वो भी कोई छोटा मोटा बंदा नहीं है, वो एक गवर्नमेंट है। तो बोला ठीक है सर, अब मैं आपको इसके ऊपर दिखाता हूँ कि आप जब इस घर में आए, और वो इस, इस घर में आने के बाद ही प्रॉब्लम शुरू हुई थी असली उनकी। तो उस घर में जब मैंने उनका देखा तो वो एक तो उनकी कुंडली से मैच नहीं कर रहा था बिल्कुल भी। जो हम कुंडली और vastu एनवायरनमेंट को मैच करवाते हैं वो तो एक एकदम
पर लेकिन ये तो कहते हैं कि सर जो जो दुबई है वो vastu ऑलरेडी सही है वहाँ के घरों का।
तो वो, वो मैं आपको एक नेक्स्ट उसमें एग्जांपल दूंगा घरों से और दुबई की गवर्नमेंट कैसे उसको अच्छे से चलाती है। ये एज ए इंडिविजुअल इनसे जो गलती हो गई, पैसे की गलती हो गई, घर vastu से अलाइन नहीं था, कुंडली से अलाइन नहीं था, साउथ ईस्ट जो उनकी, और वो आदमी में आज भी वो पावर और वो कॉन्फिडेंस है, क्योंकि उनकी हार्ट सर्जरी हुई थी अभी साल पहले, उसके बावजूद भी the way he was talking, जो उनकी आवाज़ में वो दम था वो मेरे में भी नहीं था। बट ऑब्वियस बात है जब आदमी उस लेवल पे खेलता है और वो इंडियन है, one of the most influential Indian, तो एक ही चीज़ देखी, क्या घर के सेंटर से साउथ ईस्ट और साउथ साउथ ईस्ट जो फायर के जोन है, जो कॉन्फिडेंस और पैसा दोनों का जोन है, उसमें उनका स्विमिंग पूल बना दिया था उन्होंने। तो फायर के जोन में पानी चला गया।
अब मैंने उनको बताया कि सर स्विमिंग पूल आपकी प्रॉब्लम है, मेन प्रॉब्लम जो है वो यहाँ से शुरू होती है, बाकी की प्रॉब्लम्स तो चलो हम एक एक करके डिफाइन करेंगे और उनको सोल्यूशन देंगे। तो बोले स्विमिंग पूल तो मैंने अभी तीन साल पहले इटली से इंपोर्ट किया था, पूरा प्लेन छोटा भेज के चार्टर मंगाया था, और वो स्विमिंग पूल वाकई ही वैसा था, वो डिज़ाइनर स्विमिंग पूल था। तो बोले अभी इसको कैसे ट्रीट करोगे? I don't want to you know waste this swimming pool. Because it was a bungalow तो बहुत ईजी था। हमने एक बाउंड्री में एक ब्रास की पट्टी डाल के, जहाँ पे उनको भी खर्चा ज़्यादा ना हो, मैंने वो स्विमिंग पूल को उस जोन से ही काट दिया कि वो अलग हो जाए वहाँ से।
वैसे उनको लेनी नहीं चाहिए स्विमिंग पूल तोड़ने की टेंशन, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसों का सवाल है कि आठ हज़ार करोड़ ब- बच सकते हैं उनके।
बट क्या हो जाता है, देखो आदमी को जो बड़ी प्रॉब्लम है ना कभी कभी, ये बहुत लोगों के साथ होता है, उनके साथ ही नहीं था, बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है कि उनको ये छोटी चीज़, जैसे मैंने आपको कैसे बुलाया कि हिंदुस्तान में आदमी लाख, दो लाख, पाँच लाख फीस देने को तैयार है, बट फ्लोर प्लान के ऊपर बोलोगे ना दस हज़ार खर्च कर लो, एक आदमी आगे प्लान बनाएगा, वो नहीं करेंगे। तो ये स्विमिंग पूल तो फिर भी उनका करोड़ों का था, तो मैं समझ सकता था उनके इमोशंस, ठीक है, वो भी इम्पोर्ट कराया हुआ।
वो भी इंपोर्ट कराया हुआ।
तो उसको हमने काटा, घर का एक बैलेंस किया। मैंने उनको समझाया कि सर ये इतनी बड़ी प्रॉब्लम है, मेरे vastu करने से एक महीने या दो महीने में आपको सॉल्यूशन नहीं मिलने वाला, आपको खुद ही कुछ ना कुछ रास्ते खुलते हुए दिखाई देंगे, मैं आपका ये ट्रीटमेंट कर देता हूँ। एंड यू वोंट बिलीव, तीन लेयर में मैंने उनका vastu किया था। पहले बेसिक vastu किया था, फिर हमने एस्ट्रोलॉजी के साथ, क्योंकि हम लेयर वाइज लेयर vastu करते हैं, बेसिक vastu किया, फिर एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से चीज़ें पैंतालीस दिन के बाद हमने लगाई। लगाई मीन्स उन्हीं के पिक्चर्स, उन्हीं के घर में पड़े हुए कुछ आर्टिफैक्ट्स थे जिनको मूव करवाया बैलेंस करने के बाद घर को। साठवें दिन उनका एग्जैक्ट मेरे को फ़ोन आता है और he address me by my name, mister Bhinder, my surname is Bhinder. Mister Bhinder, I got a solution. बोला सर क्या सॉल्यूशन मिला? बोले ये जीसीसी कंट्री को हैंडल करने के लिए मेरे को सॉल्यूशन मिल गया। तो मैंने सर थोड़ा डिस्क्राइब करो। तो मालूम पड़ा उनके जो, बिकॉज जीसीसी कंट्रीज़ में क्या था, काफ़ी कंट्रीज़ में ऐसा था कि यूएस की आर्मी कंट्रोल करती है काफ़ी जगहों पे, उनके कुछ रोल्स हैं वहाँ पर। तो उस कंट्री में जो एक्स आर्मी जर्नल था जो यूएस का था, वो इनका खास दोस्त था। इन्होंने कभी उसकी हेल्प ही नहीं ली थी उस सॉल्यूशन को निकालने के लिए। तो सॉल्यूशन किसके पास आया? उनके पास खुद ही आया। क्यों आया? मैंने उनका साउथ ईस्ट तो ठीक किया ही किया, मैंने साथ में उनका east, east as a direction, आपकी कनेक्टिविटी की डायरेक्शन है, ईस्ट में उनका टॉयलेट आ रहा था वो ट्रीट किया। ईस्ट में थर्ड लेवल पे मैंने उनका, थर्ड या फोर्थ लेवल में मैंने उनका आयरमा देव होते हैं जो आपको देवता स्टडी जो हमारी होती है उसके ऊपर बताते हैं। आयरमा देव का ट्रीटमेंट दिया, automatically he got connected with the right person who will get him a solution. So आज आज मुझे उनके साथ काम करते हुए ऑलमोस्ट दो साल हो गए। जैसा कि मैंने उनको बताया था कि टाइम टू टाइम आपको इसके रिजल्ट्स मिलेंगे। आज उनके लॉयर्स, आज उनकी टीम जब मेरे से मिलती है, क्योंकि उनके लॉयर्स कौन हैं? उनके लॉयर्स वो हैं जो वहाँ के बड़े रॉयल फैमिली के लॉयर्स हैं। So they say sir we are very close to solution now. जहाँ हमें लग रहा था कोई कोई रास्ता नहीं है, now we can see there is a way and a positive way. So आपने मेरे से क्वेश्चन पूछा था कि दुबई में तो बोलते हैं कि लोग बहुत फॉलो करके चलते हैं चीज़ों को, vastu को। एक स्टेयरकेस का मैंने आपको एग्जांपल दिया था बिल्डर्स के केस में, anti clockwise and clockwise. आप अगर दुबई कभी आप लोगों ने ट्रैवल किया होगा, सो दुबई के जितने फेमस मॉल हैं, चाहे वो दुबई मॉल है, मॉल्स ऑफ एमिरेट्स है, डेरा सिटी सेंटर है, अब तो नाम ही इतने हो गए वहाँ के मॉल्स के जो फेमस हैं। आप जाना वहाँ पर आपको बहुत सारे डायरेक्शंस में जो स्टेयरकेस चल रही है ना, वो एंटी क्लॉकवाइज दिखाई देंगी। दुबई का 2018 के बाद जनरली दुबई को हम ऐसे सुनते आए हैं इन रियल एस्टेट वैल्यूज़ कि दुबई हर तीन साल या चार साल बहुत पीक पे जाता है, फिर दो तीन साल डाउन जाता है, रियल एस्टेट उसका फिर वापस उठता है, उसका अप एंड डाउन बहुत है, बट वो तीन साल से ज़्यादा नहीं झेलता। बट अब अगर आप देखोगे 2018 से हम 2023 में हैं, पाँच साल हो गए, और भी आगे दुबई में जाके किसी रियल एस्टेट कंसल्ट या बिल्डर से बात करना कि दुबई का हाल क्या है, ये वापस नीचे आने वाला है, तो भूल जाओ, प्राइस डबल हो चुके हैं चीज़ों के और नहीं आने वाला। रीज़न क्या है? तो मेरी एक बहुत क्यूरियोसिटी रहती है कि कोई अगर चीज़ अच्छा कर रही है, कोई बड़ी कंपनी अगर अच्छा कर रही है, कोई बड़ा ऑफिस अच्छा कर रहा है, या कोई बंदा बहुत अच्छा कर रहा है। अभी जैसे मैं कोई फैक्ट्रीज़ के इलाज करने जाता हूँ, फैक्ट्रियाँ ज़्यादातर क्या होती हैं, शहर के बाहर होती हैं, तो मैं उनसे पूछता हूँ कि इस एरिया में आपके लेवल की कोई फैक्ट्री है दूसरी जो आप ही का काम कर रही है। सो दे टेल मी कि हाँ, हमसे एक पचास किलोमीटर दूर एक फैक्ट्री है, तो मैं उसका नाम लेता हूँ, वो फैक्ट्री कोशिश करता हूँ अगर मैं बाहर से विजिट कर सकूँ।
अच्छा।
गूगल अर्थ से मैं उस फैक्ट्री के सब डायरेक्शंस देखता हूँ, उनकी चीज़ें देखता हूँ कहाँ पर क्या है एक्टिविटीज़। तो सेम वे मैंने दुबई में सोचा कि 2018 से 23 में ऐसा क्या हुआ है, तो कैसे देखूंगा। दुबई क्या है? दुबई एक रूलर के द्वारा चलाई गई सिटी है। उनका रूलर जो है ना, शेख मोहम्मद, हिज हाइनेस शेख मोहम्मद, वो बॉस एक ऐसा इंसान है जिसके माइंड में सोते जागते अपग्रेड, अपडेट चलता रहता है कि मैं कैसे अपने देश को अपग्रेड करूं।
अपॉर्चुनिटीज़ नहीं ढूंढना। तो मैंने जब उनके, मैंने कहा एक काम करता हूँ, मैं अभी उनके घर जाने का तो मौका भगवान ज़रूर दे देगा आने वाले टाइम में पक्का, बट एक बार मैं गूगल अर्थ से उनका घर चेक करता हूँ कि 2018 से इसमें आया क्या नया। तो 2018 से उन्होंने दो चीज़ें, शेख मोहम्मद का जो पैलेस है जहाँ से हम देखते हैं, जब मैंने उनके सेंटर से देखा शेख मोहम्मद के पैलेस से दुबई फ्रेम, जो कि एक रेक्टेंगुलर फ्रेम है, नॉर्थ में आ रहा है। नॉर्थ क्या है? अपॉर्चुनिटी का जोन। वहाँ पे उन्होंने फ्रेम, रेक्टेंगुलर फ्रेम खड़ा किया है जिसकी ऊंचाई बहुत है। Air as a air quality, air as a you know element उन्होंने वहाँ खड़ा किया। और नॉर्थ वेस्ट में म्यूजियम ऑफ फ्यूचर जो कि ओवल शेप में है, वो भी एयर हो गया एलिमेंट। नॉर्थ वेस्ट मजबूत हो गया एयर से, और सामने नॉर्थ में अपॉर्चुनिटी के जोन में एयर क्रिएट कर दी। मींस जो भी अपॉर्चुनिटी अब आएगी वो कन्वर्ट होगी राइट चीज़ में। सो आई वाज शॉक्ड। अब देखो वो उन्होंने किसी से पूछ के किया है या भगवान ने उनसे करवा दिया है, क्योंकि जो आदमी अपने देश के बारे में, अपने घर के बारे में या अपने, अपनी कंपनी के बारे में, अपने एनवायरनमेंट के बारे में अपग्रेड और अपडेट सोचता है, लोगों का भला सोचता है, कई बार नेचुरली भगवान उनको ये चीज़ें दे देता है कि आप बना लो। और जितने मॉल्स हैं उनका मैंने आपको बता दिया, एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज का मैंने आपको एग्जांपल दिया कैसे वो अच्छे कर रहे हैं।
बट बहुत सही है सर कि कंट्री लेवल पे आप चीज़ें ठीक कर सकते हो।
देखो मैं ठीक नहीं कर सकता, वो साइंस है।
हाँ, साइंस।
अगर आप साइंस को सिस्टम वे से चलाओगे, सिस्टम से चलाओगे, जो अच्छे से पढ़ेगा, जो अच्छे से करेगा उस चीज़ को, वो कर लेगा। आपको वो कॉन्फिडेंस होना चाहिए, आपको अपने ऊपर डाउट नहीं होना चाहिए कि क्या मैं ये कर पाऊंगा। आपने अगर राइट तरीके से कोई चीज़ सीखी है, उसको राइट तरीके से इम्प्लीफाई करो, उस कॉन्फिडेंस से करो कि वो होगा।
सर जाते जाते आप अगर ऑडियंस को या फिर जो भी पोटेंशियल आपके क्लाइंट्स हो सकते हैं, तो अगर उनको आप बता सकते हो आपकी क्या फ़ीस रहती है या आप कुछ हाईएस्ट जो आपने कभी लिया हो अगर वो बता सकते हो।
अभी हाईएस्ट तो देखो मैं ऐसे डिस्क्लोज नहीं करना चाहता, I don't want to show that I am very highly paid this. मेरे अपनी क्वालिटी के हिसाब से, मेरे रिजल्ट के हिसाब से कभी-कभी क्लाइंट्स ने मेरे को डबल भी फीस दे दी है कि आपने अच्छा रिजल्ट दिया है, I want to you know give you as a good gesture, I want to pay you double. तो लोगों ने डबल भी पे किया है। अभी मेरे बॉम्बे में मेरे you know developers हैं जिनके लिए मैंने काम करना स्टार्ट किया, because as a real estate value I use to know him. तो उन्होंने बोला यार अभी आप vastu करते हो तो आइए आप मेरे साथ भी स्टार्ट कीजिए।
सो, पहले दो दो प्रोजेक्ट मैंने लिए, इट वाज स्मॉल प्रोजेक्ट्स, ज़्यादा बॉम्बे में बड़ी नहीं थी, दस माले की बिल्डिंग थी, कुछ लिमिटेड ही फ्लैट्स थे अंदर। So I charge him fifty lakh rupees that time for one small project. अब मैं उनके पैनल पे हूँ, मैं रेगुलर बेसिस पे उनके लिए vastu करता हूँ। वो जो बिल्डिंग बनाते हैं, जो नया टावर बनाते हैं, उन सब में मैं उनके साथ इन्वॉल्व हूँ। मिनिमम मेरी फ़ीस अगर मैं स्टार्टिंग बोलूँ, for a normal house I charge 1.5 to 2.5 lakh rupees for a two B H K और three B H K. Then it depends on the size, size क्या है घर का, क्योंकि मुझे चांस ऐसा भी मिला जैसे दुबई का मेंशन बताया मैंने आपको, so that was fifty thousand square feet. So you know फिर मैं पर स्क्वायर फीट की फ़ीस पे चला जाता हूँ, depend on the you know customer.
Sir जैसा कि आपने बताया आप बिल्डर्स के साथ काम करते हो, कोई भी टावर वो बना रहे हैं तो आप कंसल्ट करते हो बस, पर उसमें मल्टीपल हाउसेज हैं, सबका एक लेआउट मोटा मोटी सेम होता है फ्लैट्स में, तो सबके लिए vastu सेम काम करेगा?
देखिए हम क्या करते हैं, जब हम किसी प्रोजेक्ट पे काम करते हैं ना, मेरे को एक चीज़ बहुत ज़्यादा ध्यान देनी होती है कि पहले तो मैं उस प्रोजेक्ट को ही vastu फ्रेंडली कर दूं, कि क्योंकि प्रोजेक्ट में वाटर टैंक है, स्टेयरकेस है, ओवरहेड वाटर टैंक्स हैं, एसटीपी टैंक है जो उनके ड्रेनेज के टैंक्स होते हैं। सो 50% तो मैं उस प्रोजेक्ट को ही पहले बैलेंस करके चलता हूँ कि उस प्रोजेक्ट का एनवायरनमेंट ऐसा हो जाए जो सबके लिए बेनिफिशियल हो। फिर अभी बिकॉज इतने सारे फ्लैट्स हैं, कोई रॉन्ग जोन में चीज़ें एक्टिविटीज़ आती ही हैं, तो हमको उनको बैलेंस करने में तकलीफ़ होती है। तो अब मैं उनको क्या करता हूँ, प्लान्स को ग्रिड करके कि टॉयलेट्स नॉर्थ ईस्ट में ना जाएं ताकि उनका माइंड सही चले। अगर आप मेरे से सिंप्लीफाई तरीके से पूछोगे, प्रोजेक्ट को तो हम इस तरीके से हैंडल करते हैं कि बिल्डिंग को ठीक कर दिया, टॉयलेट्स नॉर्थ ईस्ट में ना जाएं, दरवाज़ों को जितना ट्रीट कर सकें वो कर दें, बेडरूम की पोजीशंस राइट हो जाएं, नेगेटिव जोन्स में ना जाएं। बट अगर आप मुझसे सिंप्लीफाई वर्ड पूछोगे ना vastu को करने के लिए एक लेमैन के लिए, तो तीन तरीके से हम उसको सोल्यूशन दे सकते हैं। तीन तरीके के लोग हैं। एक है नीड प्रोवाइडर। नीड प्रोवाइडर कौन है? जो आपको डेली नीड्स प्रोवाइड करा रहा है। आपका बनिया है जो आपको राशन दे रहा है, एनी रिटेल शॉप, जो हम रिटेल शॉप में जाते हैं वो है। सेकंड आता है आपका सर्विस प्रोवाइडर। सर्विस प्रोवाइडर कौन हो गया? Doctor, lawyer, chartered accountant, vastu consultant, real estate consultant, ये सब सर्विस प्रोवाइडर हो गए। थर्ड आ गया एक्सपीरियंस प्रोवाइडर। एक्सपीरियंस प्रोवाइडर कौन है? पॉलिटिशियन। भाषण सुनने पे हम उसको, हमें एक एक्सपीरियंस मिलता है। सेलिब्रिटी, किसी सेलिब्रिटी आपको जानता भी नहीं होगा, वहाँ से जा रहा होगा, आप उसको रिक्वेस्ट करते हो एक फ़ोटो खिंचवा सकता हूँ, because that's the experience you want to show to people, वो एक्सपीरियंस प्रोवाइडर। तो इन तीनों के लिए अलग अलग लेयर्स हैं vastu की।
नीड प्रोवाइडर को क्या चाहिए? मुझे रोज़ अपॉर्चुनिटी आए, उसको मैं कन्वर्ट करूं और मुझे पैसा आए। उसका नॉर्थ देख लो, उसका ईस्ट देख लो, उसका वेस्ट देख लो। नॉर्थ से अपॉर्चुनिटी आनी है, ईस्ट से उसके पास राइट कस्टमर आ जाए, राइट लोगों के साथ कनेक्ट हो जाए, वेस्ट में दिन में कमाई कितनी हुई, गेन क्या है वो देख लो। सर्विस प्रोवाइडर, सर्विस प्रोवाइडर क्या है? बातों का धनी है, अपनी बातों से सर्विस देने वाला है, अपने ज्ञान से देने वाला है, अपने माइंड से देने वाला है, अपने स्किल से देने वाला है। नॉर्थ ईस्ट, अगर उसको क्लैरिटी नहीं है वो किस चीज़ की सर्विस दे रहा है। सेकंड, साउथ वेस्ट बैलेंस होना चाहिए, स्किल उसकी एक्सपर्टाइज बैलेंस होनी चाहिए ताकि वो राइट सोल्यूशन दे सके। लोगों के साथ कनेक्ट हो तो ईस्ट उसका, बाकी जितना वो अच्छा कंसल्टेशन देगा फीस अपने आप अपग्रेड होती जाएगी। ठीक है। थर्ड है एक्सपीरियंस प्रोवाइडर। अब एक्सपीरियंस प्रोवाइडर के साथ क्या है, पॉलिटिशियन हो या सेलिब्रिटी हो, इनके लिए कोई अमाउंट्स डिस्क्राइब नहीं होते। आप सेलिब्रिटी को आप ये नहीं पूछ सकते कि भैया, वो अपने आप बताता है कि मेरी ये फीस है। बाकियों के साथ आप नेगोशिएट कर सकते हो, सेलिब्रिटी के साथ नहीं कर सकते। वो बोलता है मेरा ये है, बोल मैं आऊँ कि नहीं आऊँ, रिबन कटवाना है मेरे से, एक करोड़ लेता हूँ, शादी में नचवाना है दो करोड़ लेता हूँ, आऊँ कि नहीं आऊँ, फिल्म करनी है पचास करोड़ मेरी फीस है, आऊँ। क्यों ऐसा है? किसी अगर एक्सपीरियंस प्रोवाइडर का साउथ खराब है, क्योंकि वो क्या है, फेम का जोन, रिलैक्सेशन का जोन। अगर वो रिलैक्स नहीं है, अगर आप देखना कोई भी आदमी जो एक्सपीरियंस प्रोवाइड करा रहा है, जैसे सेलिब्रिटी और पॉलिटिशियन, वो कभी भी एंजाइटी में नहीं होते और वो जल्दी जल्दी नहीं बोलते। They have one calm in their mind. वो वही बात बोलते हैं जो उनको बोलनी है। क्यों? क्योंकि साउथ बैलेंस है, इसीलिए सेलिब्रिटी बन गए। पॉलिटिशियन, जिस पॉलिटिशियन का ईस्ट डायरेक्शन खराब है या साउथ खराब है, उससे मिस्टेक होनी ही होनी है। ईस्ट खराब है या ईस्ट की एंट्री में कुछ नेगेटिविटी है, वो बेचारा कनेक्ट ही नहीं हो पाता पब्लिक के साथ। मैंने, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, अच्छे पॉलिटिशियंस के ईस्ट के दरवाजे खुलवा के, ईस्ट डायरेक्शन के, उनको पब्लिक के साथ राइट तरीके से कनेक्ट करवा दिया। And they were also shock कि ये एक दरवाज़ा जो मेरा हार्डली यहाँ से यहाँ था, आपने जिद करके ये खुलवाया, क्योंकि जब मैंने उनको बोला ये करना पड़ेगा तो they were not listening, and then they are calling कि यार रिजल्ट नहीं आ रहा। ऐसे दरवाज़ा तो तोड़ लो पहले, जो बोला है वो ई थ्री ई फोर की टेक्निकल एंट्री खोलो, एंड खोली और अपने आप कनेक्ट हो गए। सो जिस पॉलिटिशियन का ईस्ट सही नहीं है, जैसे मैंने आपको इनका बताया कि डोर, वो क्या होता है, एक कभी-कभी भगवान भी आपको टाइम लगवा देता है करने के लिए, जो राइट टाइम होता है उसी दिन आप करते हो, बट करना बहुत ज़रूरी है।
जिस पॉलिटिशियन का पब्लिक के साथ कनेक्टिविटी नहीं है, उसका ईस्ट डिस्टर्ब है, कुछ ना कुछ ईस्ट डायरेक्शन में नेगेटिविटी है ही, वो क्लियर कर दो। South of south east clear कर दो, कॉन्फिडेंस का जोन है। अब पॉलिटिशियन अगर खुद ही कॉन्फिडेंट नहीं है तो पब्लिक को क्या बताएगा, अपने आप को कैसे रिप्रेजेंट करेगा। आज अगर हम अपनी करंट गवर्नमेंट में देखें, आपने मोदी जी का कॉन्फिडेंस देखा है? मेरे को नहीं लगता किसी और प्राइम मिनिस्टर का ऐसा आज की डेट में है पूरे वर्ल्ड में। सब हिले पड़े हैं। क्यों? कुछ ना कुछ तो बैलेंस है, वो भगवान ने अपने आप ही कर दिया होगा या उन्होंने करवाया होगा। ईस्ट और साउथ, साउथ ईस्ट और साउथ, ये अगर बैलेंस नहीं है तो पॉलिटिशियन कहीं ना कहीं डावाडोल अपनी लाइफ में हो जाते हैं। ज़्यादा जोन्स को, सब चीज़ों को हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं है। सिंप्लीफाई तरीका है कि बंदा करता क्या है, तेरा काम क्या है भाई, तू करता क्या है, तू देता क्या है दुनिया को, वो बता दे, उसके हिसाब से हम जोन चेक करेंगे। सारे जोन्स ही चेक करने हैं क्योंकि यूट्यूब पे सुन लिया या पेपर पे पढ़ लिया, नॉर्थ क्लियर होना चाहिए, दरवाज़ा नॉर्थ में होना चाहिए, तो सभी नॉर्थ के दरवाजे खोलने लग जाते हैं। तो ज़रूरी नहीं है, डिस्क्रिप्शन होना चाहिए कि करना क्या है।
ऑल राइट सर, मज़ा आ गया आपसे बात करके। और मैं जनता को ये बताना चाहूँगा कि अगर आपको ऐसा और ज्ञान चाहिए तो सर का इंस्टाग्राम है डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक, आप जाके सर को फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ उनके यूट्यूब चैनल का गोल बटन भी यहाँ स्क्रीन पे आ रहा है, आप दबा के सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको रेगुलर vastu टिप्स मिलती रहें। और इनको कांटेक्ट करने का, इनसे कनेक्ट करने का तरीका भी सारा डिस्क्रिप्शन में मेंशन्ड है। You can reach out to him if you want to consult him. मैं तो कहूँगा करो, <laughs> सबको करना चाहिए। एंड, uh, मिलेंगे हम ऐसे ही एक और मज़ेदार पॉडकास्ट के साथ आपसे। Till then bye bye, take care, जय श्री
बाय बाय जी, जय श्री राम।
जय श्री राम।
राम।